Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग referring ऑफ circuit DIAGRAM, जो कि SINGLE PHASE TRAnsformer में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसमें क्या ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं ये हम लोग यहाँ जानेंगे। ट्रिक का मतलब है यहाँ मेनली कि हमें referring में या तो हम प्राइमरी से Secondary में डेटा ट्रांसफर करते हैं या फिर Secondary से प्राइमरी में डेटा ट्रांसफर करते हैं। तो मैंने एक फॉर्मूला यहाँ पे लिख रखा है कि जब हम Secondary डेटा को प्राइमरी साइड में रेफर करते हैं तो are to dash यानी कि Secondary साइड का रेजिस्टेंस है are to, उसको जब हम प्राइमरी में रेफर करते हैं तो R two upon K square करते हैं, और वही प्राइमरी की डेटा को जब हम Secondary में ले जाते हैं तो के से मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसलिए लिखा है R one dash equal to R one into K. तो यहाँ पर क्या है कि आपको याद रखना पड़ता है कि Secondary से प्राइमरी में आ रहे हैं तो के स्क्वायर से डिवाइड करना पड़ेगा, और प्राइमरी से Secondary में जा रहे हैं तो आपको के से मल्टीप्लाई, के नहीं के स्क्वायर, के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना होगा। तो इसलिए ये ना याद रखें तब भी हमारा काम बन सकता है। तो मैं अभी आपको एक एग्जांपल लेता हूं और वहां पे मैं दिखाऊंगा कि आपको ट्रिक क्या है। अगर आप फॉर्मूला नहीं याद रखते हैं तब भी आपका काम बन जाएगा। तो मैं एक एग्जांपल ले ले रहा हूं और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। मान लीजिए एक TRAnsformer है ट्वेंटी के वी ए का और उसके जो वोल्टेज के रेशियो दिए गए हैं, टू टू वैल्यू दी गई है बाईस सौ ऑब्लिक दो सौ बीस वोल्ट, और आर वन की वैल्यू यानी कि प्राइमरी साइड का रेजिस्टेंस पाँच ओम दिया गया और Secondary साइड का रेजिस्टेंस जो है पॉइंट जीरो वन ओम दिया हुआ है। अब मान लीजिए कि आपको कहा जा रहा है कि ये जो are to है इसको प्राइमरी साइड में रेफर करो, तो आप इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करेंगे, के स्क्वायर से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले देखें तो के की वैल्यू क्या होती है आपकी V two upon V one, तो यहाँ पे आ गया two two zero upon two two double zero, तो ये के की वैल्यू आ गई। तो are to dash की वैल्यू कितनी होगी आप देखिए, इस पहले फॉर्मूले से मैं निकाल रहा हूं। तो are to dash की जो वैल्यू होगी वो होगी R two dash is equal to R two upon K square. तो are to क्या है, zero point zero one divided by two two zero divided by two two double zero का होल स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू मिलेगी एक ओम। तो इस तरीके से ये वैल्यू आ गई। अब मैं यहाँ पे ट्रिक इस्तेमाल करता हूँ। ट्रिक में अब हमको ये याद नहीं रखना है कि के स्क्वायर से डिवाइड होगा या मल्टीप्लाई होगा। तो देखिए मुझे निकालना है are to dash, तो R two dash is equal to हम पहले लिख लेंगे जो भी वैल्यू है जिसको ट्रांसफर करना है, तो वैल्यू कौन सी है, are to है जिसको जीरो पॉइंट जीरो वन हो गया, इनटू जिस साइड में ट्रांसफर करना है उस साइड का वोल्टेज हम ऊपर रखेंगे। जिस साइड में मतलब हम कहाँ जा रहे हैं, Secondary साइड की डेटा को कहाँ ले जा रहे हैं, प्राइमरी साइड में ले जा रहे हैं, तो उसका वोल्टेज कितना है twenty two hundred, तो two two double zero divided by फिर क्या है, जिस साइड से जा रहे हैं, किस साइड से जा रहे हैं, Secondary साइड से, उसका voltage that is two two zero का होल स्क्वायर। तो इस तरीके से आप इसको चेक करेंगे तो ये भी कितना आएगा, वन ओम ही आएगा। लेकिन अब यहाँ पर हमको याद रखने की आवश्यकता नहीं है कि के स्क्वायर से डिवाइड किया या मल्टीप्लाई किया। ये बात समझ में आ रही है। अब ऐसे ही अगर मान लीजिए अगर आर वन को हम Secondary साइड में ले जाएं, यानी कि आर वन डैश निकालें, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये ट्रिक अगर इस्तेमाल करें तो हम क्या मिलेगी हमको वैल्यू, देखिए किसको ट्रांसफर करना है, पांच ओम को करना है, तो फाइव इंटू किस साइड में करना है, तो Secondary साइड में, तो Secondary साइड का वोल्टेज कितना है दो सौ बीस। किस साइड से कर रहे हैं भाई, ऑब्वियस बात है प्राइमरी साइड से, तो प्राइमरी साइड का वोल्टेज कितना है बाईस सौ का होल स्क्वायर। इसको करेंगे वैल्यू मिल जाएगी जीरो पॉइंट जीरो फाइव ओम, तो ये वैल्यू हमें मिल गई। अब आप देख रहे हैं ये ट्रिक हमने यहाँ इस्तेमाल किया, ये वैल्यू आई। अब आप सोच लीजिए ये फॉर्मूला इस्तेमाल करके, फॉर्मूला का मतलब है कि जैसे हम लोगों ने यहाँ ऊपर किया, क्योंकि भाई वेरीफाई तो करना पड़ेगा कि सही है कि गलत है, तो यहाँ पे क्या था R one dash equal to R one into K square. तो यहाँ पर मैं कर रहा हूँ फिर से फॉर्मूला लगा के, क्या हो गया R one is one dash is equal to R one into K square. तो आर वन की वैल्यू कितनी है आपकी पाँच इंटू के की वैल्यू कितनी है आपने यहाँ निकाल रखा है, वो क्या है आपका twenty two hundred upon two two zero का होल स्क्वायर। तो अगेन देखें तो ये वैल्यू सेम लिख के ऑटोमेटिकली आ रही है। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि अगर हम इस ट्रिक को इस्तेमाल करते हैं तो आपको कहीं पे भी ये याद रखने की आवश्यकता नहीं है कि हमें के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है या फिर हमें डिवाइड करना है। तो इस तरीके से आप देख लीजिए। और एक बार और मैं रिपीट कर देता हूँ ये ट्रिक क्या है। ट्रिक, जिस भी डेटा को आपको ट्रांसफर करना होगा वो डेटा लिख लेंगे, जिस साइड में ट्रांसफर करना है उस साइड का वोल्टेज आप ऊपर लिखेंगे और जिस साइड से कर रहे हैं उसका वोल्टेज नीचे और उसका स्क्वायर कर देंगे। तो इस तरीके से वैल्यू ट्रांसफर हो जाएगी। तो आशा करते हैं कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी, ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर आप channel पर नए हैं तो channel को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।